के चक्कर में इन्होंने ग्रीन एक्टिविस्ट यानी कि ग्रेटा थुनबर्ग, disha ravi जैसे लोगों को ये कर दिया, अपनी तरफ ले लिया। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि पर्यावरण के मुद्दे पे जो खड़े होकर बोले, भारत को पूछा कि आप एसडीजी और क्लाइमेट कन्वेंशन में जो आपके वादे हैं उसको कब पूरा करोगे, तो एक तरफ उस तरफ का सवाल और दूसरी तरफ यहां देश विरोधी तत्वों के साथ जुड़कर toolkit को हवा देना, ये पूरी तरह से काउंटर प्रोडक्टिव निकल गया। क्रेडिबिलिटी अब उनकी खत्म हो गई है, क्योंकि सब कुछ यहां धीरे धीरे पर्दाफाश हो रहा है। ये पूरी साजिश का पूरा पर्दाफाश हो रहा है। toolkit मामले में आरोपी nikita jacob ने एक बयान जारी किया है। दिल्ली पुलिस को दिए गए इस बयान की कॉपी न्यूज़ 18 के पास है और न्यूज़ 18 के विवेक गुप्ता की ये रिपोर्ट है कि toolkit और किसान आंदोलन पर किस तरह की तैयारियां हो रही थी और वो सभी जानकारी निकिता ने पुलिस को दे दी है। toolkit case के अहम किरदार nikita jacob गिरफ्तारी से बचने की तमाम कोशिशें भी कर रही हैं। निकिता ने गिरफ्तारी से बचने के लिए बॉम्बे हाईकोर्ट में याचिका डाली है, जिस पर आज थोड़ी देर में सुनवाई होनी है। आशीष जुड़ रहे हैं डिटेल्स के साथ। आशीष, तो nikita jacob खुद एक लॉयर हैं, एक लॉयर होने के बावजूद उन्होंने देश विरोधी तत्वों के साथ राब्ता किया, toolkit के जरिए भारत को बदनाम करने की कोशिश की और अब खुद एंटिसिपेटरी बेल, ट्रांजिट रिमांड से एंटिसिपेटरी बेल की याचिका दायर की है उन्होंने।
आनंद, सबसे अहम बात यह कि निकिता के अलावा shantanu ने भी जो है बॉम्बे हाई कोर्ट की औरंगाबाद बेंच में जो है इस वक्त अपील की हुई है एंटीसिपेटरी बेल के लिए। और सबसे अहम बात कि shantanu का 26 जनवरी के कुछ वक्त पहले से एक हफ्ते तक यानी 21 जनवरी से लेकर 27 जनवरी तक जो रहने की वो मौजूद रहने की बात है उसे इन्होंने बताया है। साफ तौर में जो एंटीसिपेटरी बेल फाइल की है उसमें साफ तौर पर बताया है कि वो एक वॉलंटियर तौर पर गए थे। ये तय हुआ था कि 26 तारीख को जो है 26 जनवरी के दिन एक वर्चुअल जो है जूम ऐप के जरिए जो है लोग जुड़ेंगे और इसके बाद जो है किसान आंदोलन का जो समर्थन है वो दिखाया जाएगा। उसमें shantanu जो है टिकरी बॉर्डर से जो है वो रिपोर्टिंग करेंगे। लेकिन नेट डाउन होने की वजह से ये सारी चीज़ें जो दिल्ली पुलिस की तरफ से बंद कर दी गई थी, नेट सर्विस बंद कर दी गई थी, उसकी वजह से वो संभव नहीं हो पाया।
जी
उनका कोई मोटिव जो है वो जो है भड़काना मकसद नहीं था। इसके अलावा सबसे अहम बात यह कि दिल्ली स्पेशल सेल ने जो है जब निकिता के घर पर सर्च वारंट लेकर पहुंची हुई थी तो उन्होंने 4 ईमेल आईडी, इसके अलावा 2 लैपटॉप बरामद किए हैं।
जी
एक लैपटॉप के बारे में निकिता ने बताया हुआ है कि वो लैपटॉप खराब है, जिसे दिल्ली स्पेशल सेल ने कहा हुआ था कि वो दूसरे दिन आकर यानी 12 फरवरी को यहाँ पर पहुंचकर वो लैपटॉप को रिपेयर करेंगे और कस्टडी में लेंगे।
जी,
लेकिन उससे पहले ही जिस तरह से निकिता गायब हुई है वो कहीं ना कहीं इस पूरे मामले को संदेह के घेरे में खड़ा करता है। और निकिता और shantanu निश्चित तौर पर खालिस्तान मूवमेंट से उनकी कड़ियां भी जुड़ती हुई साफ तौर पर दिखाई पड़ रही है, जिसके मद्देनजर।
कहीं ना कहीं अपनी डिजिटल फुटप्रिंट को, अपनी अपनी करतूतों को पर्दाफाश और उसको छुपाने की कोशिश बिल्कुल जग जाहिर हो रही है। दिशा रवि ने व्हाट्सएप ग्रुप डिलीट किया, ये लैपटॉप लेकर गायब हो गई हैं nikita jacob. भारत को बदनाम करने और देश में हिंसा फैलाने की इस बड़ी साजिश में देश से लेकर विदेश तक 5 किरदार सामने आए हैं। इसमें सबसे पहले जो नाम सामने आया वो है दिशा रवि, जो बेंगलुरु की रहने वाली हैं। दिशा एक पर्यावरण कार्यकर्ता हैं। दिशा पर toolkit को एडिट करने का आरोप है और इसके बाद nikita jacob का नाम आता है। nikita jacob मुंबई की रहने वाली हैं, पेशे से एक वकील हैं। निकिता पर toolkit बनाने में दिशा की मदद करने का आरोप है। निकिता के साथ ही shantanu का भी नाम सामने आया है, जो महाराष्ट्र के बीड़ का रहने वाला है। shantanu पेशे से एक इंजीनियर है। toolkit के दस्तावेज तैयार करने का आरोप विदेश में रहने वाले एक और शख्स पीटर फ्रिडरिक का नाम भी आया है। इस पूरी साजिश में उसका नाम भी शुमार है। आरोप है कि उसी ने toolkit के लिए जानकारी मुहैया कराई। पीटर को भी खालिस्तान का समर्थक बताया जाता है। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई से भी पीटर के संबंध बताए जाते हैं। विदेश से इस toolkit कांड के तार जुड़े तो मो धालीवाल का नाम सामने आया, जो कनाडा में रहता है। धालीवाल पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन का संस्थापक है, वो खालिस्तानी विचारधारा से जुड़ा है। आरोप है कि उसी ने toolkit तैयार करवाई। एक और चेहरा भी सामने आया है जिस पर इस कांड में अहम भूमिका निभाने का आरोप है। कनाडा के ही रहने वाली अनीता लाल। अनीता मो धालीवाल की करीबी बताई जाती हैं। अनीता वर्ल्ड सिख ऑर्गेनाइजेशन की फाउंडर भी हैं। साथ ही ये पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन से भी जुड़ी हैं। पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन का संस्थापक पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन से भी जुड़ी बहुत बड़ी।